जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं आप लोगों के बीच में एक नया मैच का प्रेडिक्शन वीडियो से लेकर के, जो कि गाइस खेला जाने वाला है India women's versus Australia women's के बीच में तीसरा ओडीआई मैच का। आपको पता है रिसेंट दो मैच जो ओडीआई के हुए वो ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने विन करेंगे। तो इस मैच में अपनी फैंटेसी टीम को इस प्रकार से बनाएंगे, क्या जो दूसरे ओडीआई मैच में दोस्तों प्लेयर ने परफॉर्मेंस दिया, क्या इस मैच में भी वो अच्छा खासा करेंगे, क्या उनको लेकर के चल सकते हैं या इस मैच के कुछ अलग यूनिक टीम होगी गाइस। तो इंडिया वुमेन्स की तरफ से हमें कितने प्लेयर अपनी टीम में रखने होंगे, ऑलराउंडर, बैट्समैन, बॉलर्स, या दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की तरफ से कितने प्लेयर रखने, बॉलर्स या बैट्समैन या ऑलराउंडर गाइस, सब कुछ बात करेंगे, बस आपको वीडियो इन तक देखना है गाइस। ये मैच स्टार्ट होने वाला है दो जनवरी इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग एक बज के तीस मिनट राइट टाइम दोस्तों आपको एक बजे Telegram चैनल पर ज्वाइन हो जाना है। लिंक मैंने कमेंट सेक्शन वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गाइस, क्योंकि यहाँ पे टॉस होने के बाद आपको फाइनल और फ्री टीम मिलेगी और साथ ही दोस्तों आपको बैटिंग ऑर्डर की कौन सी टीम पहले बैटिंग करेगी, कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट है गाइस, ठीक है, सब कुछ आपको बताऊंगा। और उसके बाद दोस्तों बता दूं ये मैच होने वाला है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में, जहां पे दोस्तों रिसेंट दो ओडीआई मैचेस खेले गए। ओके गाइस, एंड यहां पे बता दूं लास्ट फाइव ईयर्स में दोनों टीम के बीच में हेड टू हेड यानी कि ओडीआई के जो मुकाबले आमने सामने खेले गए वो टोटल है नौ, जिसमें कि इंडिया वुमेन्स ने भाई एक ही विन किया और ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने आठ विन करे। एक हजार का दोस्तों बिल्कुल फ्री गिव है, पार्टिसिपेट कैसे करना है आपको वीडियोस को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, Telegram चैनल को ज्वाइन करना है और दोस्तों जाना है कमेंट सेक्शन में, वहां पे अपने प्रेडिक्शन के हिसाब से भाई हरमनप्रीत कौर का प्रेडिक्शन करिए कि कितने रन बनाएंगे गाइस, ठीक है, तो आपको कमेंट्स कर देना है। और दोस्तों बता दूं कि एक दो भाई लोग का जो गिव अभी पेंडिंग है गाइस, तो आज नया साल है तो आज के ही दिन उनका गिव हो जाएगा, आप लोग बिल्कुल बेफिक्र रहोगे, ठीक है। तो फटाफट आप लोग गिवे भी पार्टिसिपेट करें। अब दोस्तों आगे डिस्कस कर लेते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में। हाँ गाइस, बात करते हैं वानखेड़े स्टेडियम के जो वुमेन्स के ओडीआई के रिकॉर्ड हैं वो बात कर लेते हैं। टोटल यहाँ पे वुमेन्स ओडीआई के सात मैच खेले गए, जिसमें कि जो टीम पहले बैटिंग करेगी उसने तीन विन करे, चेस करने वाली टीम ने चार विन करे। हालांकि दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स को इस बीच में दोनों तरफ से एडवांटेज मिला है और आपको पता है कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के पास एडवांटेज भी है विनिंग का, क्योंकि हेड टू हेड में आप देख रहे हैं भाई टोटल मैचेस में सबसे ज्यादा जो है भाई ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने मैच को विन कर रही है, ठीक है। तो चेस करते हुए भी और फर्स्ट इनिंग बैटिंग करते हुए भी ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने इस ग्राउंड पे अभी दो ओडीआई मैचेस जीती है, जो कि रिसेंट वाले, ठीक है। अगर हम बात करें एवरेज स्कोर यहाँ पे क्या मांग चल सकते हैं, तो यहाँ पे आपको दोस्तों एक सौ अस्सी से, ठीक है, एक सौ अस्सी से दो सौ प्लस का स्कोर मान चलना है कि दोस्तों कहीं ना कहीं ये पिच जो है बैटिंग को काफी ज्यादा एडवांटेज देती है, यहाँ पे स्कोर काफी ठीक ठाक दोस्तों बनता है। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने बनाया तीन सौ का, और उसके यहाँ पे इंडिया वुमेन्स ने लोवेस्ट बनाया उन्यासी का। गाइस स्कोरिंग पैटर्न आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे दो सौ का स्कोर दो बार बनाए वुमेन्स ओडीआई में, एंड यहाँ पे दो सौ से दो सौ उनचास के बीच में दो बार बनाए, एंड यहाँ पे दो सौ पचास से दो सौ निन्यानवे के बीच में दो बार बनाए, एंड यहाँ पे दोस्तों तीन सौ प्लस का भी एक बार बन चुका है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ये आप मान चलिए कि ये पिच बैटिंग के फेवर में जाएगी। जो कंडीशन है गाइस आपको बता दूं, यहाँ पे स्पिनर और पेसर बॉलर्स दोनों ही अच्छा करते हैं। हालांकि यहाँ पे बैट्समैन को काफी ज्यादा एडवांटेज मिलता है कि मतलब दोस्तों आपको कहीं ना कहीं दोनों तरफ से एक दो बैट्समैन ऐसे मिल जाएंगे जो कि काफी हाईएस्ट पारी खेल सकते हैं गाइस। एंड यहाँ पे बात कर लेते हैं गाइस जो कि रिसेंट मैचेस खेले गए क्या है गाइस। लास्ट मैच आपको बता दूं अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को जो खेला गया है सेकंड ओडीआई मैच, जिसमें कि ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स पहले बैटिंग करते हुए दो सौ अट्ठावन का स्कोर कर रही है। इंडिया वुमेन्स भाई यहाँ पे चेस करते करते भाई बच गई, तीन रनों से हार गई थी, दो सौ पचपन तक पहुंच पाई। जिसमें अगर हम देखेंगे फर्स्ट इनिंग में पेसर बॉल्स को एक और स्पिन बॉल्स को सात विकेटें मिली थी। सेकंड इनिंग में अगर हम बात करें पेसर बॉल्स को चार और स्पिन बॉल्स को चार विकेट मिली थी। तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो यहाँ पे इस मैच में स्पिनर को एडवांटेज मिला था, हालांकि पेसर ने भी विकेटें निकाली थी गाइस।
25 दिसंबर 2023 जो कि पहला ओडीआई मैच दोनों टीम के बीच में ही खेला गया था। अपनी इंडिया वुमेन्स टीम पहले बैटिंग करते हुए यहाँ पे दो सौ बयासी का स्कोर कर रही है और यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स भाई दो सौ पचासी बनाकर के मैच को विन कर रही है। तो मतलब ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स भाई देखिए दोनों तरफ से ही अच्छा विन कर रही है, मतलब कहीं ना कहीं उसके पास बैटिंग लाइनअप भी ठीक ठाक है, बॉलिंग लाइनअप से भी वो कवर कर लेती है। अगर हम बात करें फर्स्ट इनिंग में, इस मैच में जो पेसर बॉल्स को तीन विकेट मिलती है और स्पिन बॉल्स को चार विकेट मिलती। सेकंड इनिंग की बात करते हैं, पेसर बॉल्स को दो और स्पिन बॉल्स को दोस्तों चार सॉरी दो विकेट मिलती। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे तो भाई देखिए इसमें छह विकेटें हैं स्पिनर को और इसमें अगर हम देखते हैं ग्यारह विकेटें, तो स्पिनर को तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एडवांटेज ज्यादा है मतलब कि पेसर को देखते हुए, हालांकि आप दोनों को लेकर के चल सकते हैं। कुछ ओल्ड मैचेस दोस्तों यहाँ पे मैंने रखे, आप लोग यहाँ से भी अंदाजा लगा सकते हैं कि हिसाब से यहाँ पे स्कोर बन रहा है। तो मतलब कंडीशन जो दोस्तों होगी वो बैटिंग के फेवर में जाएगी पिच, बैट्समैन यहाँ पे एक दो आपको दोनों तरफ से ऐसे मिलेंगे जो कि दोस्तों हाईएस्ट पारी खेलेंगे और साथ साथ यहाँ पे पेसर स्पिनर को तो आपको ट्राई करना होगा, बट दोस्तों वो खास करके ऑलराउंडर होंगे, ठीक है। बॉलर्स को आपने देखा कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ी सी कम हेल्प है, ठीक है, क्योंकि ऑलराउंडर ये होंगे कि वो आपको बॉलिंग और बैटिंग दोनों तरफ से ही पॉइंट्स देने वाले। मेरे भाई मैंने बताया कि आपको एक बज के तीस मिनट में मैच स्टार्ट होगा, तो राइट टाइम आपको एक बजे Telegram चैनल पर यहां आना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे update, batting order, bowling order, important player सब कुछ मैं क्लियर करता हूं। क्योंकि दोस्तों अभी क्या है, अभी टॉस होना बाकी है, कौन से प्लेयर खेलेंगे, कौन सा चेंजमेंट हो सकता है वो भी बाकी है। बट दोस्तों बेंच अभी शो करूंगा फिलहाल के लिए, बट यहां तक तो दोस्तों आपको आना होगा। कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों मैंने लिंक दे रखा है, फटाफट जाइए क्लिक करिए, ज्वाइन हो जाइए। मेरे नाम से कोई एक रुपये मांगेगा तो आपको देना नहीं है। यहाँ पे दोस्तों मैंने बाकायदा लिख दिया, अगर आप देते हैं किसी को भी मेरे नाम से तो आप समझिए उसके जिम्मेदार दोस्तों आप लोग। बट बिल्कुल आपको एक रुपये देने की जरूरत नहीं है मेरे नाम से, क्या किसी के भी नाम से दोस्तों, ठीक है। टीम आप बिल्कुल फ्री लीजिए, किसी से भी लीजिए, बिल्कुल गाइस, ठीक है। अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बताता हूं आपको एक ऐसी फैंटेसी एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है दोस्तों Crown11। बहुत गजब की एप्लीकेशन है। जिन भाइयों ने डाउनलोड कर लिया भाई वो यही सोच रहे होंगे खास ये एप्लीकेशन के बारे में हमें पहले से पता चल गया होता, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे भाई क्या है, कमीशन नहीं लगता, टी जीएसटी टैक्स वगैरह कुछ नहीं लगता, जीतना आसान है गाइस, ठीक है। अगर आप मेरे लिंक से डाउनलोड करते हैं, कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, वहां जाएंगे तो आपको यहाँ पे बोनस भी मिल जाएगा दोस्तों। साथ साथ पहले बार अगर आप डाउनलोड करते हैं और उसके बाद रजिस्टर कैसे करना है यहाँ पे वीडियो चल रही होगी। अब सबसे खास बात यहाँ पे लकी स्टार का चयन करने का, मतलब कि दोस्तों आप अदर फैंटेसी एप्लीकेशन जैसे टीम बनाते हैं, यहाँ पे वैसे मैच सेलेक्ट करिए, टीम बनाइए, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करिए। जैसे मैं यहाँ पे थर्टी नाइन का कॉन्टेस्ट ज्वाइन करता हूँ, देखिए थर्टी नाइन का जो कॉन्टेस्ट जीतेंगे, टीम की जो रैंकिंग होगी उससे आपको प्राइस मिलेगा मिलेगा, बट दोस्तों उसी टाइम सेम टाइम आप यहाँ पे एक्स्ट्रा अपने जीतने की चांस बढ़ा सकते हैं लकी स्टार का चयन करके दोस्तों। ये कब होगा, जब आप यहाँ पे कॉन्टेस्ट ज्वाइन करेंगे दोस्तों तब, ठीक है। अब यहाँ पे कॉन्टेस्ट मैंने ज्वाइन कर लिया, अब क्या करना है यहाँ पे ऊपर कुछ फोटो होंगे वो आपको शो दिखेंगे, नीचे कुछ हाइट दिखेंगे, तो नीचे वाले पे आपको हाइट पे क्लिक करना है। अगर ये चैन मतलब मैच हो जाता है गाइस तो यहाँ पे जितने भी पैसे होंगे आप उनको जीत लेंगे तुरंत, मतलब जो रैंक से आएंगे टीम के वो अलग हो जाएंगे गाइस, यहाँ से तो आप तुरंत ही जीत सकते हैं। तो भाई बढ़िया एप्लीकेशन आप लोग डाउनलोड कर लीजिए, कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों लिंक मिला है, यहाँ पे बहुत सारे गेम मिल रहे हैं मेरे भाई, आप उनसे भी खेल करके पैसे कमा सकते हो। तो बिल्कुल आपको इग्नोर नहीं करना, गजब की एप्लीकेशन है। अदर फैंटेसी एप्लीकेशन दोस्तों आप लोग लॉस कवर करा चुके हैं तो यहाँ पे कवर कर सकते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल दोस्तों आपको डाउनलोड करना ही होगा मेरे भाई, ठीक है। Telegram चैनल तो बिल्कुल भूलना नहीं आपको, ठीक है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं जो कि हमारा सिलेक्शन क्या होगा टीम का। इंडिया वुमेन्स की तरफ से आपको पता है यास्तिका भाटिया और यहाँ पे जो है स्मृति मंधाना ये दोस्तों ओपनिंग करती हैं। भाटिया की बात करते हैं गाइस, पहले मैच देखिए उनचास रन की पारी, उसके बाद यहाँ पे चौदह रन की पारी लास्ट मैच में, ठीक है। अगेन छह मैच चालीस का स्कोर काफी अच्छा कह सकते हैं, ग्राउंड पे दो मैच तिरसठ रन गाइस।
टीम में रखने की बात करें देखिए ओवरऑल चौबीस का स्कोर, तो कहीं ना कहीं ये हाईएस्ट पारी खेल सकती है। यहाँ पे देखिए पचास, तीस, छब्बीस और यहाँ पे उनचास, सॉरी उनचास और चौदह गाइस। टीम में रखने की बात करें देखिए इनके पास एडवांटेज हो सकता है। हालांकि ये आपके स्मॉल लीग हेड टू हेड के लिए तो कंफर्म प्लेयर है, क्योंकि इनका सिलेक्शन देखिए तिरपन परसेंट है। ग्रैंड लीग के लिए भी दोस्तों आप लेकर के चल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये एवरेज रन बनाने वाली प्लेयर हैं। ओके गाइस, अगेन यहाँ पे स्मृति मंधाना की बात करते हैं, देखिए चौंतीस, उनसठ, छत्तीस, यहाँ पे ग्यारह, पचास, चालीस, इक्यानवे, छह, चौरानवे, चार और यहाँ पे इकहत्तर। अगेन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के जो इनके आंकड़े हैं, बारह मैच में चार सौ पैंसठ रन, उनतालीस का स्कोर काफी बढ़िया कह सकते हैं। बट दोस्तों ग्राउंड पे भी देख लीजिए, चार मैच में एक सौ सत्तासी रन, इक्यावन का स्कोर है। तो कहीं दोस्तों कहीं ना कहीं ये दोनों तरफ से ही बेस्ट है। सीवीसी की बात करें तो आपको ये लगे कि आप यहाँ पे इंडिया वुमेन्स अपनी मैच को विन करेगी, तो बिल्कुल आप कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पे भी इनके साथ चल सकते हैं स्मृति मंधाना के दोस्तों, ध्यान रखिएगा। और मैंने इनको क्यों रखा है भाटिया को दोस्तों, क्योंकि विकेट कीपर है, वहां से भी आपको कुछ रन मिल सकते हैं, कुछ पॉइंट्स भी मिल सकते हैं, कुछ कैचेस वगैरह मिलेंगे दोस्तों तब, ठीक है। ऋचा घोष की बात करें तो गाइस पहले मैच में इनका कुछ खास दिखा नहीं, यहाँ पे चेस करते हुए दोस्तों इन्होंने काफी अच्छी पारी खेली 96 की, अच्छा बैटिंग करी गई इन्होंने। अगेन अगर हम बात करते हैं छह मैच दो सौ एक रन, अट्ठाईस का स्कोर, ग्राउंड पे दो मैच में एक सौ सत्रह रन गए, ठीक है। टीम में रखने की बात करें बिल्कुल टीम में रख सकते हैं। हालांकि दोस्तों अगर हम बात करें इनका सिलेक्शन इकतालीस परसेंट है, इनको टीम में रखना है कि नहीं रखना है, चेस करते हुए बिल्कुल आप लेकर चल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों चेस करने में इनका रिकॉर्ड ओवरऑल बढ़िया है, तो बिल्कुल आप टीम में इनको चेस करते हुए रखेगा। फर्स्ट टीम में कहीं ना कहीं हम ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनका रिसेंट जो है इतनी अच्छी पारी यहाँ पे नहीं आई, चेस करते हुए इन्होंने अच्छा स्कोर किया था। ओके मेरे भाई, तो फर्स्ट इनिंग में आप कहीं ना कहीं ड्रॉप करके चल सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं फर्स्ट इनिंग में ये रिस्की हो सकती है। बात करते हैं रोड्रिग्स की, दोनों मैचेस में अच्छे पारी है, देख सकते हैं अच्छे स्कोर है गाइस। अगर बात करें अगेन जो इनके आंकड़े हैं, चार मैच में एक सौ उनहत्तर रन, इकतालीस का स्कोर, ग्राउंड पे पांच मैच में एक सौ चौहत्तर रन, बत्तीस का स्कोर, ओवरऑल भी बढ़िया है, तेज का स्कोर है गाइस। तो कहीं ना कहीं बयासी परसेंट लोग टीम में रखें, ये सेफ प्लेयर हैं, तो बिल्कुल आपको टीम में रख करके चलना होगा गाइस, ध्यान रखिएगा। तो कहीं ना कहीं अभी आपने देखा तीन प्लेयर का हमने सिलेक्शन अपने इंडिया वुमेन्स की तरफ से रखा है। आप दोस्तों आगे बढ़ते हैं, हरमनप्रीत कौर की बात करते हैं, दोनों मैचेस लगातार फ्लॉप हैं। अगर आप एक सौ दो ग्रैंड लीग की टीम के साथ जाते हैं गाइस तो कहीं ना कहीं आप इनको ट्राई कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों ये अच्छी पारी खेल सकते हैं, देखिए चौहत्तर, एक सौ तिरालीस और यहाँ पे दोस्तों अड़तालीस, चौवालीस और पचहत्तर। अब दोस्तों देखिए एक चीज मैं आपको और बताऊं जो मेरा प्रेडिक्शन है गाइस, देखिए ये ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने इस सीरीज को जीत लिया, ठीक है, सीरीज को तो जीत लिया, तो उस टीम को कहीं ना कहीं ये होगा यार मैच हारे कैसा भी हो, मैच हार भी जाएंगे कोई दिक्कत नहीं है, तो वहां पे क्या होगा बहुत हल्के में लेकर के खेलेंगे वो, तो कहीं ना कहीं देखिए आपको ये बड़ा करते दिखाई दे सकती है, ओके, क्योंकि वो इतना सीरियस वो मैच को लेंगे नहीं और यहाँ पे इनका एडवांटेज आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, तो कहीं ना कहीं दो ग्रैंड लीग की टीम बनाते हैं तो आप एक टीम में रख सकते हैं, हालांकि एक टीम से जाएंगे तो फिर यार देख सकते हैं दोनों मैचेस में इनके ऊपर टारगेट है ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स का, तो फिर कहीं ना कहीं ये रिस्की हो सकती है। अगेन यहाँ पे दीप्ति शर्मा बिल्कुल आप सीवीसी करके चल सकते हैं, अच्छी फॉर्म है इनकी, देखिए यहाँ पे इक्कीस प्लस एक, क्योंकि दोस्तों ये सेफ है, बैटिंग भी करेंगी और बॉलिंग भी करेंगी, तो बिल्कुल आप कैप्टन वाइस कैप्टन एक टीम में जाइएगा, दो टीम में जाइएगा तो बिल्कुल आप करके इनको चल सकते हैं कैप्टन दोस्तों, ठीक है, वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों आगे बढ़ लेते हैं, बात करते हैं यहाँ पे जो और प्लेयर मिलने वाले हैं, जो कि अमनजोत कौर, पूजा वस्त्राकर, जो कि पूजा वस्त्राकर बॉलिंग भी कर रहे हैं, बैटिंग भी ठीक ठाक नंबर मिल जा रही है तो बिल्कुल आप टीम में रखेगा। सीवीसी की बात करेंगे तो आपके पास ऑप्शन है सीवीसी का, क्योंकि इन्होंने पहले मैचेस में बासठ रन बनाए हैं, एक विकेट भी निकाली, स्टार्टिंग के बॉलर्स भी कराते हैं भाई, ओवर भी करा रही पूरे के पूरे, तो बिल्कुल आप इनको सीवीसी भी कर सकते हैं। दीप्ति शर्मा के साथ ट्राई करना ठीक रहेगा कि नहीं रहेगा, तो गाइस तो कहीं ना कहीं मैं इनको पेसर के साथ ट्राई करूंगा, क्योंकि ये पेसर है, स्पिनर को एडवांटेज ज्यादा है, तो मैं दीप्ति शर्मा को कहीं ना कहीं गार्डनर के साथ ट्राई करने के लिए सोचूंगा। अब यहाँ पे अमनजोत कौर, जो कि दोस्तों रिसेंट दोनों मैचेस में कुछ खास नहीं हुआ है, हालांकि अगर हम बात करें सिलेक्शन तीन परसेंट है, टीम में रखने की बात करेंगे तो इनके जो आंकड़े हैं रिसेंट के लास्ट के ओडीआई के कुछ खास नहीं है, तो हम ड्रॉप करके चल सकते हैं। ओके गाइस, अगेन यहाँ पे अगेन गाइस आपको मिलेंगे स्नेह राणा और रेणुका सिंह ठाकुर। स्नेह राणा की बात करें तो गाइस देखिए इनका सिलेक्शन उन्नीस परसेंट है, हालांकि दोनों मैच में इन्होंने विकेट निकाली, स्पिनर है, आपने देखा स्पिनर को एडवांटेज है, तो कंसिस्टेंट तो है ही है दोस्तों। अगर ये दो विकेट निकालती है, एक विकेट भी निकालती है तो आपके हेड टू हेड टीम के लिए बढ़िया होंगी, क्योंकि सामने वाला जो बंदा आ गया वो बिल्कुल लेकर के नहीं आने वाला है, हेड टू हेड खेलते हैं तो दोस्तों आप बिल्कुल आप अपनी टीम में इसको रख सकते हैं, बिल्कुल ये विकेट निकाल के दोस्तों देने वाले हैं आपको। ओके अगेन यहाँ पे बात करते हैं रेणुका सिंह ठाकुर, देखिए हाईएस्ट विकेट टेकर बॉलर्स हैं, बट दोस्तों अगर हम बात करें देखिए लास्ट के दोनों मैचेस में कुछ खास परफॉर्मेंस इनका देखने को नहीं मिला। ऑस्ट्रेलिया के केस में दोस्तों बिल्कुल भी नहीं, दो मैचेस में एक ही विकेट है, ग्राउंड पर दोस्तों दो मैच में एक विकेट है। टीम में रखने की बात करेंगे तो देखिए इस मैच में मैंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स कहीं ना कहीं इस मैच को हल्के में लेगी, तो रेणुका सिंह ठाकुर कहीं ना कहीं इनका सिलेक्शन भी चौवालीस परसेंट हो चुका है, सीवीसी तो कोई सोच नहीं होगा, तो बिल्कुल आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके चल सकते हैं। रिस्की है दोस्तों, बट ये आपके लिए कहीं ना कहीं एडवांटेज वाली प्लेयर इस मैच के लिए हैं दोस्तों रेणुका सिंह ठाकुर, ध्यान दीजिएगा गाइस। अगेन आगे बढ़ लेते हैं, जो कि इस टीम से लास्ट प्लेयर रहने वाले हैं, जो कि बॉलिंग सेक्शन से गाइस, उनके बारे में जानते हैं। यहाँ पे आपको मिलेंगे श्रेयंका पाटिल, जो कि दोस्तों अगर हम बात करें एक विकेट इनको भी मिल गई क्योंकि स्पिनर है गाइस। अगेन इनका पहला मैच था ग्राउंड पे दोस्तों, पहला मैच था और डेब्यू दोस्तों इनका पहला मैच था, तो कहीं ना कहीं स्नेह राणा श्रेयंका पाटिल ये आपके लिए छोटी प्लेयर हैं, तो ये आपके हेड टू हेड के लिए बहुत अच्छा कर सकते हैं गाइस, ध्यान दीजिएगा। अब दोस्तों बेंच की बात कर लेते हैं, जो कि अपने इंडिया वुमेन्स की तरफ से रहने वाला है, उनका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। अगर यहाँ पे कोई खेलता है जैसे कि हरलीन देओल, तो दोस्तों आपने देखा था कि खेली थी लास्ट मैच, बट एक ही रन आया था इनका। शफाली वर्मा जो कि पहले मैचेस में कुछ खास करके नहीं गई, अगर आती हैं गाइस तो कहीं ना कहीं ये ऐसे प्लेयर होंगे जिनको बहुत कम लोग रखने वाले हैं। हालांकि अगर आती हैं गाइस तो शफाली वर्मा देखिए टॉप ऑर्डर के बैट्समैन है, तो मैं टीम में रख सकता हूँ। साइका इसाक की बात करें तो गाइस तो ये स्पिनर है, पहला डेब्यू मैच में आपने देखा कोई विकेट नहीं मिली, टीम में रखने की बात कर रहे हैं, अगर आती हैं गाइस तो चांसेस इनके खेलने के ही क्या है गाइस, ठीक है। अब हम बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स तरफ से आपको ओपनिंग जो है फोबी लिचफील्ड और यहाँ पे एलिसा हेली के द्वारा देखने को मिलती है। एलिसा हेली की बात करते हैं दोनों मैचेस में लगातार ये फ्लॉप रही है, हालांकि लंबी पारी इनकी जो है एक सौ उनतीस की है, एक सौ सत्तर की रिसेंट ही गाइस, ठीक है। हालांकि अगर टीम में रखने की बात करें गाइस दोनों मैचेस में फ्लॉप है, सिलेक्शन कितना चौदह परसेंट, बट ये ग्रैंड लीग के लिए पिक है। देखिए एलिसा हेली हो गई, हरमनप्रीत कौर हो गई, ये दो ऐसी प्लेयर हैं गाइस जिनको बिल्कुल ना के बराबर लोग रखने वाले हैं, क्योंकि इनके ऊपर से लोगों का भरोसा हट गया है कि दोनों मैचेस तो फ्लॉप हुई हैं। बट आपको पता है दोनों के दोनों काफी एडवांटेज वाली प्लेयर हैं, कभी भी दोस्तों कुछ भी कर सकती हैं, हाईएस्ट पारी तो बिल्कुल ये खेल सकते हैं गाइस। तो ये दो प्लेयर में तो एक तो गाइस अगर आप दो ग्रैंड लीग की टीम बनाते हो तो एक को तो कंफर्म है कि टीम में लेकर के चलना ही है मेरे भाई, ठीक है। ये आपके लिए कुछ अच्छा कर सकती है इस मैच में। अगर हम बात करें गाइस अगेन इनका जो है वो फिलहाल उनचास का स्कोर है ग्राउंड पे अगर हम देखेंगे तो तीन मैच दोस्तों उन्नीस रन, बट ग्राउंड पे इनको हेल्प नहीं मिल रही है, ठीक है। लिचफील्ड की बात करते हैं तो बिल्कुल आप टीम में रखेगा, दोनों मैचेस में अठहत्तर और तिरसठ, सीबीसी का भी आपके पास ऑप्शन है, दोनों तरफ से दोस्तों इन्होंने अच्छी बैटिंग करी है, कैप्टन वाइस कैप्टन भी आप इनको ट्राई करके चल सकते हैं। वन डाउन दोस्तों यहाँ पे आपको जो मिलने वाली एलिसा पेरी और बीथ मनी की बात कर लेते हैं। देखिए एलिसा पेरी तो बिल्कुल टीम में रखने लायक है, सीबीसी का ऑप्शन है आपके पास। लेकिन यहाँ पे बीथ मनी की बात करते हैं, पहले मैच में बयालीस रन की पारी और यहाँ पे लास्ट मैच में दस रन की पारी, इक्यावन परसेंट लोग टीम में रखने हैं। अगेन भी अच्छा एवरेज है इनका ग्राउंड पे दोस्तों, थोड़ा सा यहाँ पे देखेंगे ये दो मैचेस हैं, हालांकि फिर भी ठीक ठाक है, मतलब कि तीस का दोस्तों एवरेज स्कोर तो इनका हाई है। टीम में रखने की बात करें बीथ मनी को गाइस तो बिल्कुल रखना है भाई, क्योंकि आपको पता है किस प्रकार से बैटिंग करते हैं। हालांकि दोस्तों टीम में तो आप लेकर के चलने ही वाले हैं और दोस्तों हम जरूर ट्राई करेंगे। अगेन यहाँ पे आपको मिलने वाले हैं जो कि पांचवें नंबर की बैट्समैन रहेंगे ताहलिया एमसी गिरत, जो कि दोस्तों अगर हम बात करें right batsman, right medium fast pacer है। हालांकि रिसेंट इनका कुछ खास हुआ नहीं, बट दोस्तों बॉलिंग भी कर रही है तो बिल्कुल टीम में रखेंगे। पूजा वस्त्राकर को मैंने कहा था कि सीवीसी, तो बिल्कुल आप इनके साथ ट्राई करके चल सकते हैं। बाकी दोस्तों बहुत कम लोग ट्राई करेंगे, दो ग्रैंड लीग की टीम से जाते हैं तो गाइस इनका कॉम्बिनेशन आप जो है कर सकते हैं। इलेसा पेरी भी बेस्ट ऑप्शन है, फोबी लिचफील्ड भी दोस्तों बेस्ट ऑप्शन है, ताहलिया एमसी गिरत और या पूजा वस्त्राकर, स्निक गार्डर और दोस्तों साथ साथ दीप्ति शर्मा, ये छह प्लेयर आपके लिए हैं जो कि दोस्तों आप इनको सीबीसी ट्राई करके चल सकते हैं। अगेन यहाँ पे आपको मिलती है गार्डनर जो कि दो प्लस एक, सात प्लस दो, तो ये आपकी दीप्ति शर्मा के साथ दोस्तों इनका कॉम्बिनेशन करके चल सकते हैं। हालांकि दोस्तों इनका बैटिंग थोड़ा सा नीचे है तो दीप्ति शर्मा का आप कहीं ना कहीं इलासा पेरी के साथ या ताहलिया एमसी के साथ दोस्तों करके चल सकते हैं। अगेन दोस्तों इनका देखिए गेम भी बढ़िया है, ग्यारह में नौ विकेटें हैं ग्राउंड पे आपने देखा दो मैच में दोस्तों तीन विकेटें, ओवरऑल भी बासठ मैच में सतहत्तर विकेटें हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं जो कि ऑलराउंडर रहने वाले सुदरलैंड के, मैंने आपको पहले मैच में बताया, दूसरे मैच में बताया कि कहीं ना कहीं दोस्तों ये आपको अच्छी हाईएस्ट विकेट निकालते हुए नजर आएंगी। आपने देखा गया पहले मैच में क्या हुआ, एक विकेट निकाली तो दोस्तों क्या हुआ, दूसरे मैच में किसी ने उनको रखा नहीं। लास्ट मैच आपने देखा तेईस रन प्लस तीन विकेट गए, क्यों निकाला इन्होंने, क्योंकि दोस्तों अगेन देखते हैं तीन मैच में इनकी सात विकेटें हो चुकी, तो इनको एडवांटेज पहले से था गाइस, बट किसी ने रखा नहीं था गाइस, ठीक है। इस मैच की बात करते हैं, बिल्कुल दोस्तों आप टीम में इनको लेकर चल सकते हैं, बट दोस्तों इनको कब रखना होगा, जब बीथ मनी के साथ हम रिस्क लेंगे ड्रॉप करने का, एलिसा हेली को जिस टीम से ड्रॉप करेंगे कुछ बड़े प्लेयर को, तो कहीं ना कहीं इनको हम टीम में रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनके पास बॉलिंग का भी एडवांटेज और बैटिंग का भी। जब वहां से वो विकेटें गिरेंगी तो बिल्कुल यहाँ तक बैटिंग भी आएगी, आपको ये पॉइंट्स वहां से भी देंगी और बॉलिंग तो लगातार दोस्तों कर रही है, ध्यान रखिएगा। अगर हम बात करें जी वेरहम की दोस्तों स्पिनर है, स्पिनर को देख रहे हैं यहाँ पे लगातार हेल्प है, हालांकि ये विकेट बढ़िया निकाल रही है और अच्छी बॉलर्स भी दोस्तों देखिए यहाँ पे हाईएस्ट तीन विकेट है। अगेन भी जो इनके आंकड़े हैं चार मैच दोस्तों चार विकेटें, ग्राउंड पे दो में चार विकेटें हो चुकी हैं और ओवरऑल तैंतीस मैच में अड़तीस विकेटें, तो बिल्कुल आप टीम में इनको रख करके चल सकते हैं गाइस। आगे बढ़ते हैं गाइस, यहाँ पे बात करते हैं जो और प्लेयर रहने वाले इस टीम से आपको मिलने वाले Alana King, Kim Garth, Alana King की बात करते हैं स्पिनर गाइस। हालांकि रिसेंट आपने देखा यहाँ पे अट्ठाईस प्लस एक, यहाँ पे एक विकेट, ये आपके लिए छोटी प्लेयर है गाइस, मतलब कम सिलेक्शन वाली, या आपके हेड के लिए गुड प्लेयर है। हालांकि आपको चौंका भी सकती हैं ग्रैंड लीग में दोस्तों, क्योंकि इनकी जो रिसेंट की पारी है तीन विकेट की, यहाँ पे तीन विकेट गाइस, ठीक है, ये आपको चौंका सकती हैं। किम गर्थ की बात करते हैं, एक यहाँ पे दो, एक तीन तीन, मतलब ये भी हाईएस्ट विकेट टेकर वाले दोस्तों। तो कहीं ना कहीं एक टीम हमें ऐसी बनानी होगी जिसमें कि हम एक्स्ट्रा बॉल के साथ जा सकते हैं ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के। जैसे तो आपको पता है कि दो से तीन ग्रैंड लीग की टीम हम इंडिया वुमेन्स और ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के हर मैच बना रहे हैं और अच्छा प्रॉफिट भी कर रहे हैं। तो इस मैच में दोस्तों हमें तीन टीम बनाने की जरूरत है और बिल्कुल हम टीम बनाएंगे और अच्छा प्रॉफिट दोस्तों फिर से करके चलने वाले हैं मेरे भाई, ठीक है। तो इसलिए कह रहा हूं आपको राइट टाइम एक बजे Telegram चैनल पर दोस्तों आ ही जाना है। अब यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं डार्सी ब्राउन, दो मैच दोस्तों इनकी एक ही विकेट है। अगर हम बात करें रिसेंट, देखिए यहाँ पे लगातार छह से सात मैचेस में फ्लॉप चल रही है, तो इनके पास उतना एडवांटेज है नहीं दोस्तों, बट इन चौका सकती है। देखिए पांच में नौ विकेट हैं, जैसे कि एनेबल सुथरलैंड भाई चौका आपको, ठीक है, उसी प्रकार से ये कहीं ना कहीं हाईएस्ट विकेट निकाल सकती है, क्योंकि इनका अगेन जो आंकड़े हैं वो बढ़िया है। बट दोस्तों पेसर है, पेसर को आप देख रहे हैं कहीं ना कहीं स्पिनर से थोड़ी सी कम हेल्प है। हालांकि ये आपके स्मॉल लीग और हेड टू हेड की पिक तो कंफर्म है कि रखना ही रखना है दोस्तों। अगर जिस प्रकार से मैंने आपको तीन प्लेयर अभी कम सिलेक्शन वाले प्लेयर बताएंगे तो उनमें से आपको कहीं ना कहीं एक दो को तो अपने हेड टू हेड की टीम में रखना होगा मेरे भाई, अगर आप क्लीन शिप करना चाहते हैं, अपने सामने वाले बंदे को हराना चाहते हैं दोस्तों, तो बिल्कुल ठीक है। जेस जोनासन और यहाँ पे मेगन स्कच आपको फिलहाल बेंच मिलेगी, हालांकि दोनों ही बढ़िया है। मेगन स्कच थोड़ा छोड़ करके जो जोनासन खेलती है तो बिल्कुल आप टीम में इनको रख करके चल सकते हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ लेते हैं, बात करते हैं फिलहाल जो हमारी टीम का प्रीव्यू रहने वाला है गाइस अभी फिलहाल के लिए, तो आप लोग देख लीजिए। बाकी आपको पता है फाइनल कंफर्म अपडेट और अपडेटेड टीम दोस्तों वो Telegram चैनल पर मिलती है, तो राइट टाइम आपको एक बजे Telegram चैनल पर गाइस आ जाना है। कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों लिंक मिलेगा। तीन टीमें दोस्तों यहाँ पे मैं प्रोवाइड करने वाला हूँ आपको Telegram चैनल पर, जो कि स्मॉल लीग, हेड टू हेड और ग्रैंड लीग की होंगे, जिसमें मैंने कॉम्बिनेशन आपको छह प्लेयर का बताया है जो कि सीवीसी के लिए गाइस, बट कौन से बेस्ट होंगे ग्रैंड लीग के लिए वो दोस्तों आपको Telegram चैनल पर बता दूंगा। हो गया तो फिलहाल आप लोग ज्वाइन कर लीजिए कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों लिंक मैंने दे रखा है। और फिलहाल दोस्तों Crown11 Fantasy एप्लीकेशन को मेरे भाई जरूर डाउनलोड कर लीजिए, गिव वे पार्टिसिपेट आप लोग जरूर कर लीजिए। Instagram का लिंक जो है कमेंट सेक्शन और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है गाइस। जब आपका जवाब सही होगा तो स्क्रीनशॉट लीजिए, मुझे भेज दीजिए, मुझे फॉलो करिए गाइस। चलो दोस्तों मिलेंगे नई वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।